नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
कश्मीर की पत्रकार और कार्यकर्ता याना मीर ने पाकिस्तान पर झूठे प्रोपगेंडा के जरिए भारत की छवि खराब करने की कोशिश का आरोप लगाया है। मीर ने कहा कि कश्मीर भारत का अभिन्न हिस्सा है और उन्हें यहाँ पूरी तरह से सुरक्षित महसूस होता है। ब्रिटेन की संसद की तरफ से लंदन में होस्ट किए गए एक इवेंट संकल्प दिवस में मीर ने कहा, मैं मलाला नहीं हूँ जिसे आतंकी खतरों की वजह से अपने देश से भागना पड़े। मैं अपने देश भारत में सुरक्षित हूँ। मैं कभी पाकिस्तान में पनाह नहीं लूंगी। मीर ने आगे कहा, मलाला मेरे देश भारत को बदनाम करने की कोशिश करती है, जिस पर मुझे आपत्ति है। मुझे हर उस टूलकिट सदस्य से दिक्कत है जो खुद कभी कश्मीर नहीं आए, लेकिन इसके बावजूद वो सोशल मीडिया और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कश्मीर में अत्याचार से जुड़ी झूठी कहानियां बुन रहे हैं। कश्मीरी पत्रकार ने कहा, मैं आपसे अपील करती हूं कि धर्म के आधार पर भारतीयों का ध्रुवीकरण करना बंद करें, इसे हमें तोड़ा नहीं जा सकता। मुझे उम्मीद है कि ब्रिटेन और पाकिस्तान में रहने वाले लोग अंतर्राष्ट्रीय मीडिया या अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार मंचों पर मेरे देश को बदनाम करना बंद कर देंगे। आतंकवाद की वजह से हजारों कश्मीरी माएं पहले ही अपने बेटों को खो चुकी है। अब कश्मीरी समुदाय को शांति से रहने दिया जाए।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।